गोलियां खा ली, ऑपरेशन भी करा लिया, फिर भी नहीं मिल रहा है बवासीर, फिशर, भगंदर से आराम।
तो आज ही आइए, चौदह साल से रुग्ण सेवा में तत्पर Abhyuday piles laser and Ayurveda hospital, Shatabdi Chowk से मनीष नगर रोड, nagpur.
नमस्कार, स्वागत है आपका INBCN की खास पेशकश Doctor.com में। वर्षा ऋतु का आगमन हो चुका है, बहुत शोर जोर शोर से हम इंतजार भी कर रहे थे वर्षा ऋतु का, लेकिन जब वर्षा ऋतु आती है तो वर्षा ऋतु अपने साथ में बीमारियों का भी एक पैगाम ले आती है, जो कि किसी को भी अनचाहा ही होता है। और बीमारियों की अगर हम बात करते हैं तो उसमें एक मराठी में कहावत है कि अवघड जागेचं दुखणं कुणाला बोलता येत नाही आणि सांगता येत नाही। इसका मतलब मैं बात कर रहा हूं बवासीर, फिस्टुला ऐसी बीमारियों के बारे में। और वर्षा ऋतु में बीमारियां भी जो है बहुत ज्यादा तकलीफ देती हैं, तो क्यों ना हम इन बीमारियों के बारे में एक्सपर्ट से ही जानें। तो आज हमारे साथ में मौजूद है Dr. Praveen Sahave, जो कि Abhyuday piles and laser, uh, institute के सर्वे सर्वा हैं। और इनकी खासियत यह है कि आज तक अपने प्रोफेशन को तो इन्होंने इतना नवाजा है कि कई सारे अवार्ड भी सर ने, अ, हासिल किए हुए हैं और कई सारे पेशेंट्स की हिस्ट्री है जिनका उन्होंने ट्रीटमेंट किया है और nagpur और पेरीफेरी में उनका नाम काफी अच्छा है। तो वर्षा ऋतु के मौसम में मैं डॉक्टर साहब का इस भीनी भीनी बारिश के साथ में बहुत बहुत स्वागत करता हूं स्टूडियो में। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्ते।
डॉक्टर साहब, वर्षा ऋतु की हम बात कर रहे हैं और हम, अ, बात कर रहे हैं बवासीर, फिस्टुला ऐसी जगह की बीमारियों की, और इसको हमने देखा है कि बारिश के दिनों में इसके लक्षण भी बढ़ते हैं, यानी ब-, बवासीर जिसका आप अपने टर्मिनोलॉजी में कहते हैं कि हेमोरॉइड्स, तो इसके प्रमुख लक्षण क्या है और ये बीमारी है क्या एक्चुअली?
हेमोरॉइड्स का मतलब होता है hem means blood, roids means flow.
जी।
जिस बीमारी में फवारे जैसा ब्लड उड़ता है, इन शॉर्ट भाषा में अगर बताए तो उस बीमारी को हेमोरॉइड्स कहा जाता है।
हम्म, हम्म। जी।
हेमोरॉइड्स यानी गुदभाग में जो नेचुरली हर एक इंडिविजुअल्स में तीन प्रकार के कुशन्स होते हैं, जिसको हेमोरॉइडल कुशन्स कहा जाता है।
जी।
कुछ कारणवश जैसे कॉन्स्टिपेशन होना या किसी भी कारण से वहाँ पर प्रेशर लगाना, इसकी वजह से वहाँ पर नसें फूलती है, उसको हेमोरॉइड्स कहा जाता है।
हम्म, हम्म।
हेमोरॉइड्स का सबसे पहला लक्षण है कि इसमें पेनलेस ब्लीडिंग होता है।
मतलब इसमें दर्द प-, पता ही नहीं चलता।
ज़्यादातर बिल्कुल नहीं होता, बिल्कुल नहीं होता। ज़्यादातर दर्शकों को ये बात पता नहीं है कि पाइल्स में दर्द होता नहीं है, क्योंकि piles is a painless condition.
जी।
Piles के चार प्रकार होते हैं। पहला जिसमें सिर्फ ब्लीडिंग जाता है, दूसरा मस्से बाहर आते हैं मोशन करते समय और अपने आप अंदर चले जाते हैं, तीसरा मस्से बाहर आते हैं, हाथ से अंदर डालना पड़ता है, और चौथा मस्से हमेशा के लिए बाहर रहते हैं।
जी।
पाइल्स में दर्द तभी होता है जब वो मस्से पाइल्स के फोर्थ स्टेज में जाते हैं और सूजन होने से वहाँ पर पेन होता है, दर्द होता है, असहनीय वेदना होती है। और इसके अलावा ब्लीडिंग जो होता है पाइल्स का, उसकी एक पहचान है कि आपका पूरा कमोड का जो सीट है वो ब्लीडिंग से भरा हुआ आपको मिलेगा।
जी। रेडिश हो जाता है।
बिल्कुल, क्योंकि इसमें पेनलेस ब्लीडिंग है तो पता ही नहीं चलता शुरुआत में कि पाइल्स है या कुछ और बीमारी है।
जी।
और पाइल्स के जो लक्षण हैं, इसके जो स्टेजेस है उसके अनुसार उसका लाइन ऑफ ट्रीटमेंट भी किया जाता है।
जी। मतलब वो किस स्टेज पे आपने उसको आइडेंटिफाई किया हुआ है और उसके हिसाब से फिर आपको उसका ट्रीटमेंट करना पड़ता होगा।
बिल्कुल।
इसमें बहुत सारे कंफ्यूजन है डॉक्टर साहब कि कई बार आम लोगों को, इवन मैं अपनी भी बात करूं तो बवासीर कहिए, फिशर कहिए, फिस्चुला कहिए, ये मैं तो समझता हूँ ये सारी चीजें एक ही है, लेकिन टर्मिनोलॉजी में, मतलब मेडिकल टर्मिनोलॉजी में ये सब अलग-अलग चीजें, तो इस पर थोड़ा सा आप प्रकाश डालिए ना।
गुदभाग में एनस की जगह होने वाली बहुत सारी बीमारियां हैं, जिसमें लगभग 20 से 30 प्रकार की बीमारियां हैं।
जी।
अगर हम शॉर्टली 20 से 30 प्रकार की, इसमें से सामान्य जनता को सिर्फ पाइल्स पता है।
20 से 30। जी।
तो वहाँ जैसे आपने अभी पूछा कि फिशर और फिस्टुला क्या होता है।
जी।
फिशर यानी क्या होता है कि किसी भी वजह से हार्ड स्टूल हो गई, कड़क संडास हो गई या ज़्यादा बार लूज मोशंस हो गए, तो उसकी वजह से वहाँ पर चीरा होता है, घाव होता है गुद भाग में और उससे अत्याधिक पेन होता है।
जी। जी।
सबसे ज़्यादा पेन जो है वो फिशर में होता है और फिशर में वहाँ पर पेन होने से आपका ड्रॉप ड्रॉप ब्लीडिंग भी होता है, साथ में घाव होने से वहाँ पर स्फिंक्टर स्पाज्म रहता है और कुछ दिन बाद ये फिशर अपने आप भर जाता है, तो वहाँ पर एक सेंटिनल पाइल्स या सेंटिनल टैग भी बोलते हैं।
जी।
ये शरीर की ऐसी एक व्यवस्था है जिसमें नेचुरली घाव को भर के वहाँ पर एक टैग या पाइल्स तैयार करती है, जिसको सेंटिनल पाइल्स बोलते हैं। सेंटिनल का मतलब होता है टू हाइड, छुपाना।
छुपाना।
जो नेचुरली घाव हुआ है उसको छुपाने की बॉडी की एक टेंडेंसी हो जाती है और वहाँ पर एक सेंटिनल पाइल्स तैयार होता है। तो फिशर से जो फिस्टुला होता है, पोस्ट फिशर फिस्टुला जिसको हमारी भाषा में बोलते हैं,
जी। मतलब फिशर की एडवांस स्टेज को हम फिस्टुला कहें?
फिस्टुला हो सकता है, फिशर से हुआ फिस्टुला हो सकता है।
जी।
फिस्टुला के कारण तो वैसे बहुत सारे हैं।
जी।
फिस्टुला जो है, जैसे लगातार कई दिनों तक फिशर अगर बना रहे तो उसकी वजह से वहाँ इन्फेक्शन होता है।
हाँ।
मोस्टली सिक्स ओ क्लॉक, जैसे घड़ी का कांटा अगर हम देखते हैं तो सिक्स ओ क्लॉक और ट्वेल्व ओ क्लॉक की पोजीशन में फिशर होता है।
जी।
और सिक्स ओ क्लॉक में या ट्वेल्व ओ क्लॉक में अगर ज़्यादा समय तक अगर फिशर रहा तो वहाँ पर पोस्ट फिशर फिस्टुला होता है, यानी वहाँ फोड़ा बनता है, पस तैयार होता है, इन्फेक्शन होता है और पस वहाँ से निरंतर बहते रहता है, तो इसको फिस्टुला कहते हैं।
ओ।
फिस्टुला के दो टाइप्स होते हैं, एक होता है लो एनल फिस्टुला, एक होता है high anal fistula.
जी। जी।
Low anal fistula यानी वही के वही छोटी स्मॉल जगह पर छोटी सी ट्रैक बनाया हुआ फिस्टुला है, और हाई एनल फिस्टुला यानी गुद भाग में अंदर रेक्टम तक खुला हुआ fistula, inside the anus.
जी। जी, inside the anus.
और कभी कभी एक महिलाओं में योनि मार्ग तक खुलता है, इसको वैसे को वजाइनल फिस्टुला बोलते हैं।
जी। जी।
तो ये फिस्टुला वहाँ पर जैसे एक्सटर्नली एक ओपनिंग रहता है और इंटरनल गुदभाग में एक ओपनिंग रहता है। तो कई कई पेशेंट ऐसे होते हैं कि लगातार बहुत दिनों तक ये फिस्टुला का प्रॉब्लम अगर उनको है तो मल्टीपल ओपनिंग होते हैं, जिसको वाटर कैन फिस्टुला कहा जाता है या कॉम्प्लेक्स फिस्टुला कहा जाता है।
ओ।
मोस्टली कभी कभी वहाँ पर गुदभाग में ट्यूबरकुलोसिस नाम की बीमारी होती है। जैसे टीबी आपने अभी तक देखा होगा कि लंग्स में टीबी होता है, पेट में टीबी होता है, वैसे वहाँ पर गुदभाग में भी टीबी होता है।
जी, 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 जी। हाँ, हाँ। जी, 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 जी। वो शायद उसके ग्लैंड्स कुछ गांठ गांठ जैसे बनती है और वो फिर ओ।
बिल्कुल, तो वहाँ पर भी टीबी होता है, तो उसकी वजह से भी फिस्टुला होने के चांसेस होते हैं।
Mostly sixty to seventy percent fistula जो होते हैं वो क्रिप्टोग्लैंडुलर वहाँ के जो इन्फेक्शन है उसकी वजह से होते हैं।
जी।
और ये जो है ये फिशर है, फिस्टुला है, इसका सही समय पर और सही स्टेज में अगर इलाज किया जाए तो ये ठीक हो सकते हैं।
हम डॉक्टर साहब एक आधुनिक मेडिकल टर्मिनोलॉजी की ओर बढ़ रहे हैं और बहुत सारी जो है इलाज की तकनीक भी बढ़ रही है, तो ये बवासीर के इलाज के लिए भी बहुत सारी आधुनिक तकनीकें अपने पास में उपलब्ध होगी, वो क्या-क्या है?
बिल्कुल बिल्कुल। कन्वेंशनल मेथड से जब इलाज किया जाता था पाइल्स का, फिशर का, तो मरीजों को कई दिनों तक घर में बैठना पड़ता था, रोज ड्रेसिंग के लिए हॉस्पिटल जाना पड़ता था और उनका दैनंदिन जो जीवन यापन है वो इससे डिस्टर्ब हो जाता था।
जी। जी। डिस्टर्ब ही हो जाता है। जी।
पर अभी एडवांस लेज़र ट्रीटमेंट है पाइल्स के लिए, फिशर के लिए, फिस्टुला के लिए।
जी।
तो इसकी वजह से आपको क्या है कि एक दिन हॉस्पिटल में रुकना है या डे केयर प्रोसीजर है तो आप सेम डे हॉस्पिटल से छुट्टी ले सकते हैं। बार बार आपको हॉस्पिटल आने की आवश्यकता नहीं है, ड्रेसिंग करने की आवश्यकता नहीं है और इसमें कोई बड़ा घाव नहीं होता है, बड़ा चीरा नहीं होता है, तो पोस्ट ऑपरेटिव पेन नहीं है, डिस्कम्फर्ट नहीं है।
जी। तो अ, जी, और सर्जरी की जो तकलीफ से जो इंसान गुजरता है तो वो भी काफी कम।
बिल्कुल बिल्कुल। तो वो वो पेन इसमें नहीं है, दर्द नहीं है और इसके कॉम्प्लिकेशंस जो नॉर्मल सर्जरी में होते हैं वो भी नहीं है। तो एडवांस लेज़र ट्रीटमेंट का ये फ़ायदा होता है। जैसे एडवांस बीम लेज़र टेक्नोलॉजी है जिसमें biological electrical impedance auto measurement system जिसको कहते हैं, जो biological electrical impedance auto measurement system है, जो बायोलॉजिकल इम्पेडेंस होता है पाइल मास का, वो एक मशीन के द्वारा उससे मैच होता है और उसी समय पाइल्स ठीक हो जाता है।
जी। हाँ।
तो ये बीम टेक्नोलॉजी है जो भारत में लाने का, मध्य भारत में लाने का अवसर मुझे प्राप्त हुआ और इसके लिए ब्रांड एम्बेसडर ऑफ बीम ये पुरस्कार भी मुझे मिला चाइना की तरफ से।
वाह, क्या बात है। बहुत बहुत मुबारक हो डॉक्टर साहब आपको।
तो ये जो नई एडवांस टेक्नोलॉजी है, हम हमेशा निरंतर प्रयास कर रहे हैं पिछले पंद्रह साल से अभ्युदय पाइल्स हॉस्पिटल कि जो भी एडवांस टेक्नोलॉजी है जिससे पेशेंट का समय बचे, लोगों का अपना कामकाज पे जो जाने का समय है बिल्कुल दिनचर्या डिस्टर्ब ना हो और उनको मिनिमम पेन हो, मिनिमम तकलीफ हो और कम कॉस्ट में ये सब चिकित्सा पर्याय उनके लिए उपलब्ध हो।
वो उन मतलब उनके दिनचर्या डिस्टर्ब ना हो। डॉक्टर साहब, इन जो बवासीर कहिए, फिशर के फिस्टुला कहिए, इन सबको ट्रीटमेंट करने के लिए प्रोक्टोलॉजी ये वर्ड यूज होता है।
बिल्कुल।
तो ये प्रोक्टोलॉजी चिकित्सा विज्ञान में इसका क्या महत्व है, किस क्षेत्र से है, मतलब इसको आप कैसे आप इसकी व्याख्या कैसे करेंगे?
प्रोक्टोलॉजी की अगर हम व्याख्या करते हैं तो proctology is the branch of science, medical science, which deals with the study of colon, rectum diseases.
ji ji. Okay.
In short बताया जाए तो पाइल्स, फिशर, फिस्टुला, कोलोन से संबंधित बीमारियां, पाइलोनिडल साइनस, ये ये सब बीमारियों का जिस चिकित्सा पद्धति में अभ्यास किया जाता है, ट्रीटमेंट किया जाता है, उसको प्रोक्टोलॉजी कहते हैं।
All are treated under this proctology. जी।
जैसे हार्ट के लिए हार्ट स्पेशलिस्ट होता है, बोन के लिए अलग ऑर्थोपेडिक सर्जन होते हैं, अलग अलग स्पेशलाइजेशन हो चुके हैं।
हाँ। हाँ, न्यूरो सर्जन, न्यूरो फिजिशियन जी, यस।
तो वैसे मोस्टली पाइल्स फिशर फिस्टुला के लिए प्रोक्टोलॉजी एक स्पेशलाइज्ड ब्रांच हो गई है।
Means we can call you proctologist.
बिल्कुल बिल्कुल। तो ये प्रोक्टोलॉजी एक अलग ब्रांच है जिसमें स्पेसिफिक ट्रेनिंग्स किए जाते हैं, एडवांस लेजर टेक्नोलॉजी है या और भी अन्य चिकित्सा पद्धति है, तो उसके माध्यम से ये चिकित्सा की जाती है।
Doctor साहब, आधुनिक पद्धति आपने लेजर सर्जरी वगैरह के बारे में बताया, प्रोक्टोलॉजी के टर्मिनोलॉजी आपने समझाई। एक सर्जरी के नाम से एक इंसान या पेशेंट के मन में एक डर रहता है कि वो सर्जरी तो करवा ले, सब कुछ ही करवा ले, ट्रीटमेंट करवा ले, लेकिन उसके बाद में उसकी रिकवरी के लिए भी समय लगेगा। तो ये सब चीजों के लिए कितना समय लगता है, रिकवरी के लिए कितना समय लगता है और क्या-क्या प्रिकॉशंस या क्या किन-किन बातों का पेशेंट ने ध्यान रखना चाहिए पोस्ट सर्जरी?
बिल्कुल। एक्चुअली सर्जरी में देखा जाएगा तो पहले अ, अगर नॉर्मल कन्वेंशनल वे से अगर हम सर्जरी करते थे तो एक एक महीना पेशेंट को घर में रखना पड़ता था।
जी, जी।
तो इसमें एडवांस लेजर पद्धति होने से क्या है कि आपको घाव बड़ा नहीं रहता है, कोई टाके नहीं रहते, कोई चीरफाड़ नहीं रहता है, तो उसकी वजह से आपका जो हॉस्पिटल स्टे है वो कम रहता है, पोस्ट ऑपरेटिव कॉम्प्लिकेशंस भी कम होते हैं।
जी। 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 जी।
तो इसमें रिकवरी दो से तीन दिन में आप अपने रूटीन काम पे जा सकते
चलिए, मतलब बहुत ज्यादा समय भी आपको देना नहीं पड़ेगा और बगैर तकलीफ के आप इन सब चीजों को आप ट्रीट कर सकते हैं।
हैं। बिल्कुल बिल्कुल
अगर दर्शक हमारे जो भी इन तकलीफों से गुजर रहे हैं, मैंने कहा था कि ये अवघड जागे से दुखना मतलब आज के दौर में ऐसा कुछ नहीं, आपको तकलीफ है जितने जल्दी आप बताएंगे उतने जल्दी उसका सटीक इलाज डॉक्टर कर पाएंगे।
बिल्कुल।
अब डॉक्टर साहब एक चीज और हो जाती है कि हम कहते हैं सभी टर्मिनल पे precaution is always better than cure.
बिल्कुल।
तो बवासीर, फिशर, फिस्टुला ये ना हो इसके लिए, और बारिश का मौसम भी आ रहा है तो इसमें तो और ज्यादा <laughs> प्रिकॉशंस लेने होंगे, तो क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए?
बिल्कुल। कैसा होता है ना कि बरसात के दिनों में ये सब प्रॉब्लम्स पाइल्स फिशर की बढ़ती है।
जी।
इसका कारण ये है कि आयुर्वेद में कुछ कारण बताया है कि जैसे तीन दोष बताया है, वात, पित्त और कफ।
जी। जी। कफ दोष।
तो वात दोष का प्रकोप इस सीजन में होता है।
जी।
मोस्टली बाहर का जो एनवायरनमेंट है, बाहर बारिश होती है तो शरीर का जो अग्निमांद्य होता है, किसी भी आहार को पचाने की जो शक्ति होती है उसको अग्नि बोलते हैं, अग्नि बोलते हैं, और वो अग्नि मंद हो जाता है, इसकी वजह से डाइजेस्टिव सिस्टम हैम्पर हो जाती है।
जी। अग्निमा, हाँ। जी। ओके।
उसकी वजह से पेशेंट्स को कॉन्स्टिपेशन की समस्या है, पाइल्स की समस्या है, ये बढ़ती जाती है।
जी।
और पाइल्स का भी अगर हम लोग बेसिक जो डिसीज का होने का जो कारण है, अगर हम आयुर्वेद के हिसाब से देखेंगे तो पंचात्मा मारुत पित्त कफो गुदवली त्रयम, ये हमने आ, हमारे संहिता में बताया कि पांचों प्रकार के वातों की दृष्टि होके वहां पर गुदभाग में फिशर या पाइल्स की समस्याएं तैयार होती है।
आपकी स्टडी में है। जी। जी।
तो मोस्टली वर्षा ऋतु में ये सब प्रॉब्लम्स बढ़ती है।
जी।
अब इसके रोकथाम के लिए अगर हमको चाहिए तो हमको गर्मी, गर्म कुनकुना पानी खाने में, पीने में पीना चाहिए, उबला हुआ, बासी रोटी, बासी सब्जी ये नहीं खाना चाहिए, दिन में नहीं सोना चाहिए, रात को नहीं जागना चाहिए।
उबला हुआ पानी, जी। फास्ट फूड एक।
बिल्कुल बिल्कुल। और जंक फूड जो है, अभी हम लोग स्विगी जोमेटो से जो तुरंत मंगाते हैं, तो ये भी अवॉइड करें।
अब डॉक्टर साहब बारिश अगर आई तो सबसे पहले तो गरम-गरम भजिए खाने की इच्छा होती है, कुछ ऐसे खाने की इच्छा हो ही जाती है।
बिल्कुल, हाँ। भजिए, पकौड़ा। खाना ही है पकौड़ा तो आप चने के दाल का पकौड़ा मत खाइएगा, क्योंकि चना वात को बढ़ाने में सहायक करता है और इस सीज़न में तो चने के पदार्थ अवॉइड ही करें तो अच्छा है, क्योंकि वो वात को बढ़ाते हैं।
अच्छा। जी।
और डाइजेस्टिव जो भी आपका रूटीन है, आपका खान-पान की आदतें रेगुलर रखें। मुझे मैंने कई दौरान देखा है पेशेंट्स को कि सुबह उठते बराबर टॉयलेट में मोबाइल ले जाते हैं, वो सबसे बड़ा हानिकारक है और पाइल्स को बढ़ाने का कारण है।
जी।
क्या होता है ना कि आपका टॉयलेट में बैठने का समय जितना ज़्यादा रहेगा, उतना वहाँ पर अपने मांसपेशियों पे खिंचाव आता है, हथेलियों पे खिंचाव आता है और लॉन्ग ड्यूरेशन बैठने से आपको पाइल्स की समस्याएं होती हैं।
जी। ये आपने जो बात कही बड़ी इम्पोर्टेंट है और मुझे लगता है कि मैक्सिमम दर्शक जो है, जो देख रहे हैं और आपके बाजू में जो बैठे हुए हैं, उनको भी ये गंदी आदत है। अब वो अ, इसको अवॉइड करना पड़ेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल, और अल्कोहल का मात्रा कम करें, तीखा मिर्च मसालेदार नॉन वेज डाइट ये अवॉइड करें और हो सके तो जो शॉवर यूज़ करते हैं वॉश रूम करने के लिए, वॉश करने के लिए, तो वो शॉवर हैंड वाला यूज़ करें।
जी। जी, जी, जी।
मैंने देखा है कि बहुत सारी जगह जेट वाला शॉवर यूज़ करते हैं, तो उससे फिशर होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि उसका प्रेशर ज़्यादा होता है।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो ये भी छोटी-छोटी चीज़ें हैं, पर ये अपनी बीमारियों को बढ़ाती हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। कई बार ये छोटी-छोटी चीज़ें जो है आपको आने वाले संकट से बचा सकती है, बशर्ते कि आप उनको ध्यान में रखें।
बिल्कुल।
अ, लेज़र सर्जरी की हमने बात कही और एक एंशिएंट प्रैक्टिसेस भी चल रही है और चल कई जगह पे चल भी रही होगी। तो आपको अगर मैं ये सवाल करूँ कि क्या वो एंशिएंट टेक्नोलॉजी को ही कैरी करना चाहिए या आज के दौर में अ, लेज़र टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा अ, इफ़ेक्टिव है, तो आप क्या कहेंगे?
जैसे हज़ारों साल पहले आज से जिनको फादर ऑफ एशियन सर्जरी बोला जाता है, सुश्रुताचार्य, तो उन्होंने पाइल्स के प्रिंसिपल्स के बारे में जब ट्रीटमेंट लिखा तो उसमें आचार्य सुश्रुताचार्य जी ने बताया कि पाइल्स की जो चिकित्सा या ट्रीटमेंट करते थे वो औषधि, क्षार, शस्त्र और शस्त्र जो चिकित्सा है वो सबसे आखिरी में करती है।
जी, जी। हुँ, हुँ। जी। जी, अ, सर्जरी जिस
यानी चार, हाँ, चार, चार पार्ट्स बताए थे जिसमें मेडिसिनल, पैरासर्जिकल और सर्जिकल प्रोसीजर्स।
जी, जी। राइट।
तो पहले सबसे पहले अगर इनिशियल स्टेज है तो मेडिसिन ही बेस्ट ऑप्शन है और हर एक पाइल्स के लिए सर्जरी नीडेड नहीं है, हर एक पाइल्स के लिए लेज़र ट्रीटमेंट नीडेड नहीं है।
करेक्ट।
इनिशियल स्टेज में अगर आप आते हैं तो पाइल्स और फिशर 60% मेडिसिन से ठीक हो सकते हैं।
ओके।
इसके लिए हमारे अभ्युदय पाइल्स लेजर सेंटर में हमने कुछ किट डेवलप की है जिसमें सब आयुर्वेद मेडिसिन है और आयुर्वेद रिसर्च मेडिसिन है, तो कुछ क्रीम्स है, पाउडर्स है, वो स्टेज के अनुसार हम लोग देते हैं।
ज हाँ, वो जो जो स्टे स्टेज वाइज़ फिर आप अ ग्रेट।
तो अर्ली स्टेज में अगर आए तो मेडिसिन से ठीक हो सकते हैं और बाद में कुछ पैरासर्जिकल प्रोसीजर्स है जिसमें स्क्लेरोथेरेपी है, इंजेक्शन थेरेपी है, पाइल्स के बेस में कुछ इंजेक्शन दिया जाता है जिससे अर्ली ब्लीडिंग पाइल्स ठीक हो जाते हैं। रबर बैंड लाइगेशन थेरेपी है जिसमें पाइल्स के बेस में एक रबर बांधा जाता है, उसकी वजह से पाइल्स ठीक हो जाते हैं।
जी।
ये भी ओपीडी बेस्ड प्रोसीजर है। और उसके बाद एडवांस लेजर ट्रीटमेंट है, बीम लेजर ट्रीटमेंट है। तो ये जो ट्रीटमेंट है मॉडर्न ट्रीटमेंट्स या मॉडर्न मोडालिटीज ऑफ ट्रीटमेंट, ये अलग अलग स्टेजेस के अनुसार इसका हम लोग इम्प्लीमेंटेशन करते हैं।
तो हमें it's a fine combination of ancient treatment and the modern techniques, it's a fusion we can say.
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, क्योंकि सुश्रुताचार्य जी ने, आचार्य सुश्रुताचार्य जी ने हजारों साल पहले आयुर्वेद में ये भी बताया था कि एकम शास्त्रम न अध्ययनो न विद्या शास्त्र निश्चय, कि आप किसी भी एक शास्त्र का अध्ययन ना करो, आपको सभी, एक चिकित्सक जो है उसको सभी शास्त्र का ज्ञान होना जरूरी है।
जी। ज्ञान होना चाहिए।
तो एशियंट आयुर्वेदा और मॉडर्न मेडिसिन ये दोनों विकल्पी है और उसके स्टेजेस के अनुसार, और दोनों साथ साथ काम करें तो निश्चित ही उसमें पेशेंट्स का फायदा होगा।
जी। बिल्कुल, और दोनों साथ-साथ में चलते हैं। जी। जी।
और डेफिनेट
और कहते भी है डॉक्टर साहब कि बदल बदल जो है वो शाश्वत है और बदल के अनुसार और पॉजिटिव मोड में अगर आप उस बदल को एक्सेप्ट कर ले तो आप पेशेंट्स के लिए भी अच्छा ही कुछ दे सकते हैं और उसके परिणाम भी जो है वो आपके लिए बेहतर हो सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
एनल फिशर जिससे लोग काफी डरते हैं, तो ये इसकी भी एक ट्रीटमेंट होती है, तो ट्रीटमेंट के बारे में तो आपको बताना ही बताना है, लेकिन मैं ये समझना चाहूंगा कि ये होता ही क्यों है, मतलब इसका ये प्रोड्यूस ही कैसे, उत्पन्न ही कैसे होता
मोस्टली अभी बरसातों के सीजन में कॉन्स्टिपेशन होने की वजह से वहाँ पर हार्ड स्टूल होने की वजह से चीरा पड़ता है और उससे फिशर होता है।
है? जी। जी।
इसके दो स्टेज होते हैं, दो प्रकार होते हैं। एक पहला होता है एक्यूट फिशर इन एनो और दूसरा होता है chronic fissure in ano.
Okay.
Acute fissure जो होता है वो कुछ दिनों, सात दिन के अंदर, आठ दिन के अंदर हुआ बीमारी है। और क्रोनिक फिशर यानी कई सालों तक ऐसा चक्कर चलते रहता है, कभी पेन होता है, दर्द होता है, वहाँ ब्लीडिंग होता है। और फिशर में सबसे ज़्यादा पेन होता है।
ओके।
इसका कारण भी है कि बिलो डेंटेट लाइन, वहाँ पर जो गुदभाग में एक डेंटेट लाइन होती है उसके नीचे नर्व सप्लाई ज़्यादा होता है, तो उसकी वजह से वहाँ पर पेन बहुत सीवियर होता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
और पाइल्स में पेन क्यों नहीं होता है? क्योंकि पाइल्स ये अबव डेंटेट लाइन सिचुएट होते हैं, तो डेंटेट लाइन के ऊपर नर्व सप्लाई नहीं के बराबर है, तो वहाँ पर पेन नहीं होता है, इसलिए पेन, हाँ, पेन पेन नहीं है,
ओके। नहीं। हाँ, ब्लीडिंग होता है लेकिन हमको पहता पता नहीं चलता और शायद इसीलिए हमको पता कि हमें पाइल्स की तकलीफ है, ये पता करते करते लंबा समय निकल जाता
वो पता नहीं चलता। बिल्कुल बिल्कुल। तो फिशर में ये सब प्रॉब्लम्स होते हैं। अब फिशर के ट्रीटमेंट में जैसे मैंने बताया कि कन्वेंशनल मेथड से अगर हम लोग करते हैं तो इसमें बड़ा घाव रहता है और पेशेंट को ज़्यादा समय तक एडमिट रहना पड़ता है।
है। हम्म, हम्म, हम्म।
इसमें एडवांस लेज़र के माध्यम से अगर हम ट्रीटमेंट करते हैं तो इसमें स्फिंक्टरोलाइसिस लेज़र के माध्यम से किया जाता है।
जी।
तो इसमें मिनिमम इन्वेजिव प्रोसीजर है, कोई बड़ा घाव नहीं है, रोज़ आपको एडवांस ट्रीटमेंट होने की वजह से ड्रेसिंग के लिए आने की भी आवश्यकता नहीं है। और बहुत सारे सिक्सटी परसेंट पेशेंट्स जो है वो विदाउट सर्जरी भी ठीक हो सकते हैं अगर वो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करे, कुनकुने पानी में बैठ के सिकाई करे और साथ में फाइब्रस डाइट ले, लैक्सेटिव कुछ मेडिसिन है जिनको ऐसा लगता है कि मुझे फिशर पाइल्स है, कॉन्स्टिपेशन हो रहा है, तो वो हरतकी जिसको हरड़ बोलते हैं, हरड़ का चूर्ण रात को सोते समय तीन से चार ग्राम कुनकुने पानी के साथ ले सकते हैं।
कॉन्स्टिपेशन के जी जी,
गर्म पानी में बैठ के फिटकरी और हल्दी डाल के सिकाई कर सकते हैं और तुरंत अपने नज़दीकी डॉक्टर से जाके संपर्क करें, एक बार दिखा दे, चेक करे, क्योंकि वहाँ होने वाली बहुत सारी बीमारियां हैं।
हाँ, तो अर्ली स्टेजेस में हाँ,
कभी एब्सेस हो सकता है, फोड़ा हो सकता है, फिस्टुला हो सकता है, तो एक बार लोकल एग्जामिनेशन जरूरी है, वो जानना बहुत जरूरी
एग्जैक्ट क्या है वो एग्जामिनेशन से पता चल जाएगा। लेकिन आपने छोटी छोटी जो बातें बताई तो मैं तो उन दर्शकों को बिल्कुल रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि सेल्फ मेडिकेशन के ऊपर में तो कभी कतई ना जाए। जो छोटी छोटी बातें बताए वो आप उसका ध्यान जरूर रखें अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको ऐसी कोई तरीके का तकलीफ है, लेकिन पहले आपको कंसल्ट करना बहुत जरूरी है। डॉक्टर साहब, हमने बात करी थी कि एक प्रोक्टोलॉजिस्ट की, है ना, जो कि आप हैं, तो न्यूरोलॉजिस्ट के पास आप जाइए या फिजिशियन के पास में जाइए जो हार्ट वगैरह की सर्जरी करते हैं। जब आप उनके पास में जाते हैं तो वो आपको कुछ टेस्ट बताते हैं before they are going for advance surgery या फर्दर ट्रीटमेंट।
बिल्कुल
तो क्या प्रोक्टोलॉजिस्ट भी ऐसी कोई डायग्नोस्टिक टेस्ट सजेस्ट करते हैं उनके पेशेंट्स के लिए?
बिल्कुल बिल्कुल, काफ़ी अच्छा सवाल पूछा आपने।
जी।
एक्चुअली हम लोग क्या करते हैं कि जैसे पेशेंट पाइल्स या फीचर के लिए आते हैं तो सबसे पहले तो पर रेक्टल एग्जामिनेशन करके देखते हैं।
जी। जी।
उसके बाद डिजिटल रेक्टल एग्जामिनेशन के बाद वीडियो एंडोस्कोपी के माध्यम से एक दूरबीन के द्वारा एक जांच होता है, इसमें पाइल्स है, कितने स्टेज है, कितने पाइल्स है, ब्लीडिंग है क्या, इंटरनल ओपनिंग है क्या फिस्टुला का, ये सब चीज़ें देखी जाती है और और सोर्स ऑफ इन्फेक्शन कुछ है क्या वो भी उसमें दिख जाता है।
जी।
इसके अलावा अगर फिस्टुला है तो एम आर आई फिस्टुलोग्राम की एक टेस्ट की जाती है, जिसमें आपका फिस्टुला का ट्रैक्ट कितना बड़ा है वो दिख जाता है, कितना बड़ा है। वहाँ पर लोकल सोनोग्राफी जिसको बोलते हैं, यूएसजी भी किया जाता है, जिससे आपको कुछ पस एब्सेस कलेक्शन है क्या वो पता चलता है।
जी जी जी।
और इसमें आपका कोलोनोस्कोपी भी एक टेस्ट होता है जिसमें पूरे अतड़ियों की जांच होती है और सोर्स ऑफ ब्लीडिंग कहाँ है और कुछ कारण है क्या ब्लीडिंग का वो पता चल जाता है, जैसे अल्सरेटिव कोलाइटिस है या सी ए रेक्टम है, तो ये भी उसमें।
ओके। तो ये सारी एग्जामिनेशन के बाद में एक सटीक इलाज की गारंटी बिल्कुल आप दे सकते हैं। डॉक्टर साहब, भले ही अपने पास में समय की कमी हो, लेकिन आज जो है हमारे पास में एक औचित्य है, एक बहुत बड़ा एक प्रसंग है और वो है डॉक्टर्स डे। सबसे पहले तो मैं हमारी पूरी टीम की तरफ से आपको डॉक्टर्स डे की बहुत बहुत बधाई देता हूं, क्योंकि आप एक ऐसे क्षेत्र में काम करते हैं जहां पर आप सुनिश्चित करते हैं कि जो भी पेशेंट आपके पास में आए तो आप उनके बेहतर ट्रीटमेंट करें, कम से कम तकलीफ में उनको आप ठीक करने की कोशिश आप करते हैं, जिसके लिए Abhyuday piles and laser surgery centre में बहुत सारी आपने तकनीक भी ईजाद की है और बहुत प्यार से आप लोगों को ट्रीट करते हैं।
धन्यवाद।
तो क्या तैयारी आपने इस डॉक्टर्स डे के लिए करी है?
आ, हर साल की तरह इस साल भी हमने डॉक्टर्स डे के उपलक्ष्य में जितने भी piles, fissure, fistula, cosmetic laser gynaecology और कॉस्मेटिक लेज़र ट्रीटमेंट, इन सभी ट्रीटमेंट्स में पचास परसेंट तक छूट दी है।
जी।
और हमारा हर हमेशा से ये जनमानस तक पहुंचने का ये जरिया रहता है कि हमारे पास जो भी एडवांस लेज़र टेक्नोलॉजी है उसका समाज के लिए कुछ फ़ायदा हो, समाज के हर वर्ग को जो ये बीमारियों से जूझ रहे हैं उनको इस चिकित्सा प्रणाली से लाभ हो।
लाभ।
और एक तारीख से लेके पंद्रह तारीख तक यह शिविर चलने वाला है, जिसमें लेज़र ट्रीटमेंट पर लगभग पचास परसेंट छूट किया है।
जो कि मनीष नगर में आपके क्लिनिक में स्थित है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो ओपीडी आवर्स में सुबह दस से दो और शाम को छः से नौ के बीच में आके दिखा सकते हैं।
बिल्कुल।
और जो भी इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं वो अपने पाइल्स फिशर फिस्टुला से निजात पा सकते हैं।
दर्शकों, मैं आपको जो बता रहा था, जो डॉक्टर साहब से मैंने बात की है और जो आपने भी सुना है, एक चीज तो तय है कि हमारी सेहत का ध्यान जो है सबसे पहले हमें रखना है। जितना हम ज्यादा से ज्यादा प्रिकॉशंस लेंगे उतना हम अपने आप को बेहतर शरीर अपना रख सकेंगे और बेहतर शरीर रहेगा तो उस बेहतर शरीर में एक स्वस्थ मन भी रहेगा। डॉक्टर्स डे के इस औचित्य पर Dr. Praveen Sahave ने हमारे से बहुत प्यारी बातें की हैं और एक ऐसा दर्द जो हम कहते हैं कि बवासीर और ऐसी जगह का दर्द जहां हम बयां भी नहीं कर सकते, अब आपको इसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है। बेहतरीन से बेहतरीन ट्रीटमेंट के साथ में Abhyuday piles and laser centre आपके पास में है। डॉक्टर साहब, फिर से आपको और आपकी पूरी टीम को डॉक्टर्स डे की बहुत बहुत बधाई और हमारे साथ में बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
गोलियां खा ली, ऑपरेशन भी करा लिया, फिर भी नहीं मिल रहा है बवासीर फिशर भगंदर से आराम।
तो आज ही आइए, चौदह साल से रुग्ण सेवा में तत्पर Abhyuday piles laser and Ayurveda hospital, Shatabdi Chowk से मनीष नगर रोड, nagpur.